कौन नहीं चाता भाई, फ्री के अंदर सोचल मीडिया का यूज करके अपने बिजनस को बढ़ापाँ तो आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से हमको अपना कंटेंट दालना चाहिए और किस तरीके से ज़्यादा कंवर्जन आ सकता है हम सब पोस क्या डालते हैं अपने सोचल मीडिया के अंदर नीचे कमेंट के अंदर मुझे बताना अगर आपका बिजनस है अपने बिजनस के अंदर आपकी सोचल मीडिया पोस डालते हो ज़्यादा दर लोग क्या डालते है अपने प्रोडट की फोटो घीच के डाल दी अगर कोई बड़ा प्लेयर है वो तो कोई प्रोफेशनल काम करेगा पर अगर हम जैसे कोई नॉर्मल छोटे बिजनस वाले बंदे हैं तो वो क्या करते है फोन से कीच ली ज़्यादा से अगर किसी दोस्यार के अपास DSLR के अपास उससे कीच ली और सीधा फोटो डाल देते हैं ओफिस की फोटो डाल देते हैं ऐसे डाल देते हैं लोजिकली सोचना जैसे मैं आपको पहले भी बताया है क्या उससे आपका कोई page like करेगा नहीं करेगा न तो अपने को अलग-अलग type के content दालने है हमको दालके analytics के अंदर check करना है कि भाई मेरे पास किस type के post ज़्यादा चलते है तो basically अगर social media के अंदर देखा जाए तो अलग-अलग social media के पास अलग-अलग features है पर basically अगर types देखा जाए तो कुछ common ही आते है images दाल सकते हो, text दाल सकते हो, poll दाल सकते हो या फिर आप कोई quiz दाल सकते हो, आप पूछ सकते हो कुछ या फिर आप वो tagging mechanism दाल सकते हो कि शादी करूँगी तो साहिल से ही करूँगी, tag असाहिल उस type का कुछ तो इसी type की strategy है, अगर आप अपने business के अंदर apply करो तो आपका business बढ़ेगा, पर हर रोज तो नहीं दाल सकते हैं कि शादी करूँगी तो साहिल से करूँगी, अगली दिन शादी करूँगी तो मुकेश से करूँगी शादी वाला scene हर एक के साथ काम नहीं करेगा जो भी है, आपको ज़्यादा पता होगा कि लड़किया या फिर कोई भी आपका customer आता है, वो किस type की हरकत है करता है, तो आपको वो हरकत की उपर post बनाना है उसके बाद क्याना है कि अगर आपका कोई ऐसा दोस्त है तो tag है, यह एक type का post है, वीडियो बना सकते हो, पोस्त दाल सकते हो, पर हर एक type के business के लिए अलग-अलग type की चीज़े चलती है, आपको उस चीज़ को समझना पड़ेगा analytics खोलो, वहाँ पे देखो, हर type के पहले post दालो हर type के post दाल दो, उसके बाद एक महिना, देड़ महिने के बाद आप चेक करके देखो, कि भाई मेरे कौन से post ज़ादा चल रहे है जो ज़ादा चल रहे है, मैं उसको ज़ादा यूस करूँगा जो कम चल रहे है, मैं उसको कम यूस करूँगा यहाँ पे 80-20 rule अपनाना है 80-20 rule का मतलब क्या हुआ भाई मेरे को 80% तो engagement करनी है engagement वाले post डालने है कि अगर यह साहिल वाहिल वाला tag bag वाला और भाई 10% अपना product promote करना है हमेशा यह तो नहीं करता रहा हूँ वाला tag यह tag वो या फिर office की photo अगर 10 post डाल रहा हूँ महिने के अंदर मान के चला example दे रहा हूँ तो भाई उसमें से 2 post मेरे product को based वे वी वी हो कि भाई यह offer आ गया यह हो गया वो हो गया यह हो अगर इस चीज़ को basic लेके चलो गया बहुत advance नहीं सोचोगे बहुत ज़्यादा नहीं सोचोगे तो बहुत असान चीज़ है social media के अंदर आप खुद सोचो अपने आपको लेके क्या मैं इस post को like करूँगा क्या मैं इस post को share करूँगा अगर करूँगा तो ठीक है तो डाल दो अगर मैं नहीं करूँगा अगर मैं खुद like नहीं कर सकता खुद share नहीं कर सकता तो मेरा customer क्यों करेगा logical बात है ना है तो अपने को बस जब भी कोई post डालना है तो ये सोच के डालना है और जो मैंने आपको strategy बताई हर post के अंदर बेचना नहीं है और हर post के अंदर engagement नहीं करना है बना के अपने दो टैग दोस्तों को टैग कर दिया और share कर दिया उसके अब आगे टैग कर देगे उसके बाद वो आगे टैग कर देगे अपने आप ही वो चीज बारन होन लिग जाएगी ये proven technique है तो आप ज़्यादा नहीं बोलूँगा आशा करता हूँ आपको बास वाज में आगे होगी अगर कोई दिक्कत है करने तो पूछ लेना अपना point of view जुरूर बताना comment के अंदर और like share करना बिलकूँ मत भूला यार बाई, good night, good night, good night, good morning, good afternoon जब भी आप वीडियो को देख रहे हैं